Hello friends, welcome to my S Y education for mission channel में आपका स्वागत है। देखेंगे यूपी टीजीटी पीजीटी एग्जाम नए आयोग का हुआ बड़ा फैसला। क्या है शिक्षा सेवा चयन आयोग का आयोग पर लगा बोर्ड, चार सदस्य पहुँचे कहाँ पर कि यूपी टीजीटी पीजीटी और एग्जाम अप्रैल से शासन का नया आयोग को आदेश जारी हुआ। देखेंगे you UP TGT PGT exam 2024 Uttar Pradesh TGT और पीजीटी के एग्ज़ाम तिथि को लेकर के काफ़ी बड़ा फैसला आ चुका है। डेढ़ वर्षों से अभ्यर्थी के द्वारा टीजीटी पीजीटी की एग्ज़ाम तिथि का इंतज़ार किया जा रहा था, लेकिन इन लाखों अभ्यर्थियों का इंतज़ार समाप्त हो चुका है। उत्तर प्रदेश में शिक्षा सेवा चयन आयोग से काफ़ी बड़ी खुशखबरी आ चुकी है और शासन स्तर से भी यह बड़ी खुशखबरी देखने के लिए मिल रही है कि अगर आप टीजीटी पीजीटी एग्ज़ाम तिथियों का इंतज़ार कर रहे हैं तो पूरी जानकारी आज पूरा इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं और आपका इंतज़ार समाप्त हो चुका है। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों, उत्तर प्रदेश में शिक्षा सेवा चयन आयोग का बोर्ड बुधवार को लगा दिया है और जिसमें चार नए सदस्य ने भी पूरी तरह से कार्य करना शुरू कर दिए हैं। नवनियुक्त बारह में से सात सदस्यों के द्वारा काम शुरू हो चुका है। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के का जो गठन हुआ है, इसके माध्यम से बेसिक से लेकर के हायर स्तर तक, लेवल तक के टीचर भर्तियों का आयोजन होगा। हायर एजुकेशन समिति कमीशन माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के पूरी तरह से भंग कर दिया गया है। अब नए आयोग के माध्यम से ही इन सभी भर्तियों पर कार्य होगा। नए आयोग का मुख्यालय माध्यमिक से माध्यमिक सेवा चयन बोर्ड के परिसर को ही यहाँ पर बना दिया गया है। यानी कि पहले जो आप उपर्युक्त फोटो में बोर्ड देख रहे हैं, वह यहाँ पर पहले लिखा रहता था कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड, लेकिन अब इसका नाम परिवर्तित करते हुए उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग कर दिया गया है। बुधवार को मुख्य गेट पर नए आयोग के नाम का बोर्ड भी यहाँ पर लगा दिया गया। इसके अलावा यहाँ पर जो सदस्य नियुक्त हुए हैं उनकी तरफ से जो है नए आयोग के नाम का बोर्ड भी यहाँ पर लगा दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर जो भी सदस्य नियुक्त हुए हैं उनकी तरफ से कार्य भी शुरू कर दिए गए हैं। इसके पहले तीन सदस्य के द्वारा सोमवार से ही आयोग में जिम्मेदारी संभाली गई, लेकिन अब जो है कार्य भी शुरू कर दिया गया है। इसके अलावा तीन सदस्य के द्वारा सोमवार से ही आयोग में जिम्मेदारी संभाली गई है, लेकिन अब अधिकारी यहाँ पे मिल करके अधिकतर लोग आयोग के जो भी सदस्य हैं जिम्मेदारी अपनी संभाल चुके हैं और काम पर ध्यान देना शुरू कर दिया गया। यूपी टीजीटी पीजीटी एग्जाम तिथि पर होगा फैसला। और देखेंगे यूपी टीजीटी पीजीटी तिथि को जल्द फैसला देखने के लिए मिलेगा। और आप सभी की जानकारी के लिए बता दिया जाता है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से टीजीटी पीजीटी की भर्ती का विज्ञापन घोषित कर दिया गया था, लेकिन टीजीटी पीजीटी की भर्ती का जो है एग्ज़ाम उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से होगा। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हो चुका है। सबसे पहले आयोग पुरानी लंबित भर्ती के कार्य करेगा और जैसे ही जानकारी सदस्य के द्वारा निकल करके आ रही है कि सदस्य के द्वारा जो है बताया गया है कि सर्वप्रथम टीजीटी पीजीटी की एग्ज़ाम की तिथि पर विचार विमर्श होगा। उम्मीद की जा रही है कि बहुत जल्द टीजीटी पीजीटी के जो है एग्ज़ाम डेट भी नए आयोग द्वारा जारी होगा। यूपी टीजीटी पीजीटी के एग्ज़ाम इस माह होंगे। यूपी टीजीटी पीजीटी के एग्ज़ाम तिथियां अभी जारी नहीं हुई है, लेकिन नए आयोग सदस्यों के द्वारा यह जानकारी निकल करके आ रही है कि टीजीटी पीजीटी एग्ज़ाम बहुत जल्द जारी होगा। वैसे उम्मीद की जा रही है कि शिक्षा सेवा चयन आयोग की अगली बैठक में उसमें टीजीटी पीजीटी एग्ज़ाम तिथि जारी हो सकती है। उम्मीद की जा रही है कि अप्रैल माह में टीजीटी पीजीटी का एग्ज़ाम में आयोजित करवाया जा सकता है। शासन की तरफ से दिशा निर्देश मिल चुका है। नए आयोग के भर, की भर्ती पर कार्य का शुरू हो तथा लंबित भर्तियों का तत्काल पूरी तरह से निर्देश के बाद आयोग तेजी से कार्य करना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों हमारे चैनल पर लगातार बने रहिए, क्योंकि इसी तरह की अपडेट हम आपको देते रहेंगे। और यहाँ पर कुछ बहुत बड़ी मुख्य बातें आपको हमने बताया इस वीडियो के माध्यम से। हमारे वीडियो में लगातार बने रहने के लिए thanks for watching, God bless you.